अलो गाइस बेलकम बेक टू माइ न्यू विलाग तो गाइस नब बर्स के आपको हार्देक हार्देक सब कामना है तो गाइस अभी हम लोग आए छोटी अनोनी और छोटी अनोनी का क्या सीन है किया भी हुए आप सभी को हम दिखाएंगे और इसी नए वर्ष की उत्लक्स में ह अभी थोड़ी दिर में हमारी फैमली आने वाली है गाइस तो मिलते हैं गाइस जब तक इंतियार करते हैं हमारी फैमली आ रहे हैं वो लोग दूसरी गाड़ी से आ रहा है हम लोग चल्ली आ गए थे तो मिलते हैं अभी हमारी फैमली आ गई है और अभी वो लोग गए हैं आने के लिए तो जब तक हम बेट करते हैं और यहीं आसपास भूनते हैं आपको दिखाते हैं आसपास कर चूती एनोगी कि किस तरह का भी हो है किस तरह का नजारह है दिखाएंगे साफ और गाय सब्सक्राइब场抗ार्ट धंडी जैसा कि गाईज यहाँ पर न्यूवर्स सेलिवेशन करने के लिए बहुत सारे लोग आए हैं जैसा कि आप देख सकते हो गाईज यह सामने पंपे देख रहा है इसमें बिना लाइट बिना मोटर के पानी निकल रहा है और इसकी एक खास बिसेशता है इसमें गरम पानी निकलता है इसलिए यहाँ लोग नहाने के लिए आते हैं और गाईज यहाँ का मानना है कि इस पानी से नहाने से जो सरीर में शरम रोग होते हैं वह ठीक हो जाते हैं और गाइस डेडिस के लिए अलग एक कुंड बनाएं नहाने के लिए उनकी एक अलग वुवस्ता है और जैन्ज के लिए यही पर नहा सकते हो उनको लिए पीए कुंडा है वहाँ पर भी नहा सकते हम आगए वीडियो में बताएंगे कि एसा कुंडा है यह देखिए गाइस आप पास से भी देख सकते हैं अगा नल कूप से किस तरीके से पानी निकल रहा है जैसा कि गाइस आप देख सकते हैं किस को नमा किस तरीक किसे नहाए जाता है कि गरम पारी निकलता है इसमें कि मज़ा आता है जैसा कि गाइस बताए जाता है फुचरम रोग तो ठीक हो जाते हैं अपन लोग कहां पर आए हैं तो आपने नहाएग नहीं दुगी कहां पन नहाया था नहां कि अपने आपको दिखाने के पूर्शिस चोटी मोटी और गैस बस यही विस्षचता है कि वहां गरम कुंड़ गरम पानी निकलता है इसलिए थंडी के मौसम बे जाता तर लोग वहां जाते रहते हैं तो गाइस आज के लिए बस इतना है तो मिलते हैं गाइस नेश्ट व्लाव कुम